पिछली सरकार के समय घुमार्मी में हुए शीला नयास पट्टिकाओं को तोड़ने का मामला फिर से पिछली सरकार के समय में नाले का तट्टिकाओं करने के साथ साथ पारकिंग बनाई जानी थी इसका शीला नयास पूर मुख्यमंत्री वीर भर्दर सिंग्वा राजेश धर्मानी के द्वारा किया गया था आपको बता दें कि इस पट्टिकाओं से पहले भी कई पट्टिकाओं को तोड़ा जा चुका है जिसके मामले भी दर्ज किये गए हैं पर आज तक पुलिस को कोई भी सफलता हासिल नहीं हुई है और किसी व्यक्ति या शराग्ति तत्व के द्वारा बार बार पट्टिकाओं तोड़ी जा रही हैं से मीडिया परभारी रजनीश महता ने बताया कि जिस किसी ने भी पट्टिकाओं तोड़ी है वे उनकी घटिया मानसिकता का परिनाम है पटिका तोड़ने से कुछ भी हासिल नहीं होता है पर ये भी सोचना चाहिए कि इन पटिकाओं के उपर सरकार के पैसे लगे हैं तथा सरकार के पैसों का इस परकार दुरूपयोग नहीं होना चाहिए कहते हैं कि जल ही जीवन है और इस भीशन गर्मी में जल ना मिले तो जीवन यापन करना अत्यंत मुश्किल हो जाता है ये बात सभी जानते हैं ऐसा ही इन दिनों इस तपती धूप में किरी पार्क शितर के खजियर गाओं में किसानों को पानी की एक-एक बून के लिए मोहताज होना पड़ रहा है यही नहीं गाओं की महिलाएं पूरुष बुजुर्ग व श्कूली बच्चे खड़ी पहाडी से पानी ढोकर घर पर पुरानी पाइपलाइन ठप पड़ी हुई है वहीं नई योजना अधर मेर लिटकी पड़ी है विभाग से कई बर गुहार लगाने के बाब जूद भी समस्य बैसी की बैसी बनी हुई है जिसका खाम्यजा यहां के बंशिदों को जेलना पड़ रहा है आपको बता दे कि चढ़ाई देखने को भी डर लगता है ग्रामेंड पानी के बरतन धोकर घर पहुँचा रहे हैं हालत यह हो चुकी है कि इकठा हुआ तालाव का गंदा पानी पीने को मजबूर है किसान यही नहीं उसी गंदे पानी में कई बर महिलाओं को अपने भी बहींद होने पड़ते हैं इस पर गंबीर समस्या का जीवन आधार नहीं हो पा रहा है यदि समय रहते इस समस्या का समधा नहीं हुआ तो कई लोग इस इकठे पानी से बिमार हो सकते हैं अब गाओं के यवाओं ने मन बना लिया है कि विभाग का घिराब किया जाएग क्योंकि कई वर्षों से इस समस्या को जेल रहे हैं अब इस भीशन गर्मी के प्रकौप में पानी ना मिलने से घरों में हाखा कार मचा हुआ है गाओं की महिलाएं भी पानी ढोकर अब ठक चुकी है अब सभी गाओं बासियों का सब्र का बांध तूट चुका है और विभाग के उपर कारे में कोताही बर्तने के लिए खेराब किया जाएगा युबा देश का गोरब है अगर युबाओं को अच्छी शिक्षा ना मिले तो देश परवाद हो सकता है पर इस गाओं में तो यही हाल युबाओं का नजर आ रहा है स्कूल जाने से पहले पानी ढोकर घर पहुंचाना पड़ता है कई बार स्कूल में लेट होने के बाद स इस गाओं के समीब एक खाले से पांच गाओं के लोगों को उठाओ पेजल योजना की स्कीम से जोड़ा गया है जबकि यहां नजदेक इन ग्रामबासियों को पानी की बून बून के लिए मोहतास होना पर रहा है अब ग्रामबासियों ने विभाग को करारा जवाब देने का मन बना लिया है जड़ ही इस पर गाओं के सभी युबा बुजर्ग और महिलाएं कारवाई करेंगे हिमाचल पतीश की उपरी हिस्सों में इन दिनों पलम सीजन चोर उपर है इस पर पलम बागवानों को दाम भी पिछले बर्श से अधिक मिलने से वे खुश हैं सर्दियों में आशा नुरूप बारिश और बर्फबारी हुई हैं पलम की फसल अच्छी होने के साथ साथ पलम का साइज भी लार्ज है हालांके कुछ तिन पहले तुफान ने पलम की फसल और पोधों को काफे नुकसान पहुंचाया था इसके बापचूर पलम की फसल बीत प्रयाप्ति जिससे पलम का आकार भी बड़ा है हिमाचल प्रदेश में पलम की बागवानी 800 हेक्टेर में होती है बीते वर्ष हिमाचल में 14,300 मीटरिक टन पलम की पैदावार हुई थी इस पार पैदावार 20,000 मीटरिक टन रहने की उमीद विजेशक के जता रहे हैं पूर 24,000 मीटरिक टन इंदिनों शिमला जीला के सतलूज घाटी क्षेतर और इसके साथ लगते मद्यम उन्चाई वाले इलागों में पलम तुडवान का कारेचोरों पर हैं बागवानों के साथ चात बाहर से पलम सीजन में मजदूरी करने आये लोग भी खुश हैं बागवानी विशेशक ये एबम गुटलीदार फल उत्पादक संग के रास्टिय द्यक्ष डॉक्टर आरेस मिनहास ने बताया कि पिछले आंगडों के अनुसार 8,686 हेक्टियर क्षेतर में पलम बागवानी होती है और पैदावार बीते वर्ष 14,340 मीटरिक टन हुआ है पिदेशी अच्छी किसन के पलम के पोधे आने से लोगों का रुजान अब पलम फजल की और बढ़ रहा है बजार में पलम की दरे अच्छी है और गैनिक पलम की किमत 90 रुपए है सहारनपूर से पलम सीजन लगाने आय अजब सिंग ने बताया कि वे सीजन के दुरान यहां आते हैं और दिन रात मेहनत करके अच्छा पैसा कमाते हैं से अपनी पढ़ाई की फीज आदी का बंदवस्त होता है मुहमद एहसान ने बताया कि वे पलम का करवार करते हैं वे पलम खरीद कर दिल्ली मंडी भेजते हैं अपने साथ मजदूर भी सहारनपूर से ही लाते हैं उन्होंने बताया कि पिछले हफते मंडी अच्छी थी करी पिछे से निकलने बाले फल का एक माँ पहले लगाया था उसका डेट गुन जादा फल निकल रहा है इससे पलम के ठेकेदारों को लाब हुआ है उन्होंने बताया कि मार्केट में लार्ज जाने बाले पेटी 400 वह दूसरी पेटी 200 रुपए में बिक रही है